EVS 1 chapter Water Safe for Drinking, page number 20. Read and write the underlined words. Chapter 4 Water Safe for Drinking. यहाँ मैंने इस लेसन के कुछ वर्ड्स अंडरलाइन किए हैं। टोटल 33 वर्ड्स है इस पेज के, पेज नंबर 20 के 33 वर्ड्स अंडरलाइन किए हैं। वो कैसे रीड करने हैं वो मैं अभी करके आपको दिखाती हूँ। आपको वो रीड करके 5 टाइम्स लिखने हैं। फर्स्ट है water, water, stir, stir, sugar, sugar, experiment, experiment, substances, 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 glass, glass, common salt मतलब अपना नमक होता है वो कॉमन सॉल्ट, हनी, हनी मतलब शहद, मध बोलते हैं, washing soda, washing soda, washing मतलब धोना, धोने, कपड़े धोने का सोडा जो होता है उसे वॉशिंग सोडा कहते हैं। साबुन में वो मिलाते हैं। हम्म? फिर है आलम, आलम, आलम मतलब फिटकरी, मराठीत तुरटी बोलतात, गुजराती में फटकड़ी और हिंदी में फिटकरी बोलते हैं, उसे इंग्लिश में एलम कहते हैं। सैंड, सैंड मतलब जो, अ, समुद्र किनारे मिट्टी रहती है वो, हम्म? मराठीत वाळू, गुजराती में रेती। व्हीट फ्लावर, व्हीट फ्लावर मतलब गेहूं का आटा। सॉडस्ट, सॉडस्ट मतलब लकड़े का जो भूसा रहता है उसे सॉडस्ट कहते हैं। टर्मरिक पाउडर, टर्मरिक पाउडर हल्दी का पाउडर। ऑयल, ऑयल तो आप जानते ही हो, तेल बोलते हैं। हम्म? फिर ये है डिसअपियर, डिसअपियर, डिसअपियर मतलब गुम हो जाना, अदृश्य हो जाना, दिख नहीं दिखना। हम्म? फिर है डिसॉल्व, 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 डिसॉल्व मतलब पिघलना, पानी में पिघल जाता है। ગુજરાતીમાં ઓગળવું કહેવાય, मराठीत बोलतात वितळले। हम्म?
उसके बाद कौन सा है ये वाला? स्प्रेड। स्प्रेड्स। स्प्रेड मतलब फैलना। हम्म, फिर है कंटेनर। कंटेनर मतलब बर्तन। फिर है सॉल्टी। सॉल्टी मतलब खारा। नमक जिसमें मिलाते हैं तो वो चीज़ क्या हो जाती है, खाने वाली चीज़ खारी हो जाती है, तो वो खारापन उसे सॉल्टी कहते हैं। फिर है स्वीट। स्वीट मतलब मीठा। यहाँ पे है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन मतलब कि जिसमें अगर हम पानी में नमक या शक्कर मिला के जो घोल बनाते हैं उसे सॉल्यूशन कहते हैं। अलग अलग वस्तु लेके जो बनता बना मिला के बनाते हैं वो सॉल्यूशन है। फिर यहाँ पे है मिक्स मिक्सचर। मिक्सचर मिक्सचर मतलब दो तीन अगर हमने वस्तुएँ ली और वो घोला, पानी में घोला तो वो जो मिश्रण तैयार हुआ उसे मिक्सचर इंग्लिश में कहते हैं। मराठी, गुजराती और हिंदी में मिश्रण कहते हैं उसे। फिर है लूज मोशंस। लूज मोशंस तो आपको पता ही है, जिसको डिसेंट्री हो जाती है, पेट में गड़बड़ होके टू नंबर होती है, वो लूज मोशंस। फिर है ड्रिंक। ड्रिंक मतलब पीना। ओरल। ओरल वर्ड तो आपको पता है, जो मुंह से बोलते हैं उसे ओरल बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे दवाई मुंह से लेना उसे भी ओरल बोलते हैं। ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। देखो फिर से बोलती हूँ, रिहाइड्रेशन। ओरल रिहाइड्रेशन उसे बोलते हैं ओ आर एस। हाँ, जिसके जिसको बहुत आ, मतलब जुलाब हो जाते हैं ना और शरीर का पानी कम हो जाता है, उनको ओ आर एस देते हैं। तो ओ आर एस का फुल फॉर्म है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। दूसरा शब्द है पेशेंट। पेशेंट जो बीमार रहते हैं उसे पेशेंट कहते हैं। फिर बीमार लोगों को कहाँ पे लेके जाते हैं? हॉस्पिटल। हॉस्पिटल। और उसे क्या लगाते हैं? सलाइन। सलाइन देखो यहाँ पे बताया है, सलाइन लगाई है ना, यहाँ से सलाइन दवाई लगा के, हाथ में दवाई लगा के सलाइन लगाई है। और फिर है वर्ड मेडिसिन्स। मेडिसिन्स मेडिसिन्स मतलब दवाइयाँ। थ्रू, जिसके थ्रू देते हैं दवाइयाँ। अभी ये सलाइन है ना, इसके थ्रू शरीर में दवाइयाँ देते हैं। और लास्ट है वर्ड एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स। अब ये सब वर्ड्स आपको फाइव फाइव टाइम्स अपनी नोटबुक में लिखना है, लेकिन पहले लेसन का नाम लिखो, फिर वर्ड्स लिखना शुरू करो।